तो दोस्तों एक नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं कि POCO Launcher 4.0 का नया अपडेट आ चुका है। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि इस पोको लॉन्चर के नए अपडेट आने के बाद में इसमें कौन-कौन से बग्स देखने को मिलते हैं, इस लॉन्चर का फुल रिव्यू करने वाला हूं। तो अगर आप लोग POCO Launcher 4.0 को अपने डिवाइस में यूज कर रहे हैं या फिर इंस्टॉल करने की सोच रहे हैं तो एक बार इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, फुल रिव्यू कर दूँ, उसके बाद में आप लोग अपने डिवाइस में डिसाइड कीजिए कि इस POCO Launcher 4.0 को इंस्टॉल करना है या नहीं करना है। अगर आप लोग किसी भी पोको के डिवाइस को यूज करते हैं तो पूरा वीडियो को देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं सबसे पहला बग जो देखने को मिलता है, अगर हम लोग ब्लर को ऑन कर देते हैं उसके बाद में रिसेंट मेन्यू को ओपन करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ब्लर का जो प्रॉब्लम है ऐप के अंदर वो देखने को मिलता है। जैसे कि देख सकते हैं रिसेंट मेन्यू ओपन है लेकिन यहाँ पर जो ऐप के ऊपर ब्लर अप्लाई नहीं हुआ है, जो कि एक नया प्रॉब्लम देखने को मिलता है, एक नया बग देखने को मिलता है POCO Launcher 4.0 के नए अपडेट के बाद में। जैसे कि देख सकते हैं अगले प्रॉब्लम के बारे में बात करें, जैसे कि देख सकते हैं जो ऐप्स हैं रिसेंट मेन्यू के वो नीचे चले गए हैं, जो कि एक नया प्रॉब्लम देखने को मिलता है। अभी यहाँ पर जो सेंटर में होते थे लेकिन अब नीचे चले गए हैं, तो कुछ डिवाइसेस में ऐसी प्रॉब्लम देखने को मिली है कि जो ऐप्स हैं वो बॉटम में चले गए हैं, जैसे कि देख सकते हैं। तो यह एक नया प्रॉब्लम POCO Launcher 4.0 की नए अपडेट में देखने को मिलता है। अगला प्रॉब्लम जैसे कि देख सकते हैं कि ऊपर की सारी चीज़ें गायब हो गई हैं, जो कि एक नया महा प्रॉब्लम देखने को मिलता है इस POCO Launcher 4.0 की अपडेट में। यहाँ पर date, time, show memory status का जो ऑप्शन है वो यहाँ पर देखा ही नहीं रहा है, जैसे कि देख सकते हैं हाइड हो गया है। तो ऐसे में आपके POCO Launcher 4.0 की नई अपडेट में ये सारे प्रॉब्लम देखने को मिलते हैं। इन सभी प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए सिंपली आप लोगों को अपने डिवाइस को रिबूट कर लेना है। तो अगर आप लोग अब अपने डिवाइस में POCO Launcher 4.0 को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल Technical Shivam Ji पर इस POCO Launcher 4.0 का Download Link देखने को मिल जाएगा। तो आप लोगों को सिंपली इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर लिंक दिया हुआ, या फिर आप लोगों को सिंपली टेलीग्राम पर Technical Shivam Ji सर्च करके आ जाना है, अपने डिवाइस में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। सो गाइस सही था इस वीडियो में। अगर आप लोग POCO Launcher 4.0 को अपने डिवाइस में यूज कर रहे हैं तो नीचे कमेंट करके बताइए कि आपके डिवाइस में कौन-कौन से बग्स एंड प्रॉब्लम देखने को मिलते हैं। मैं मिलता हूं आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।